हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग, स्वागत है सबका दोस्तों आज infobear चैनल में। दोस्तों आज बात करने वाले हैं रिलायंस के बारे में। देखिए रिलायंस जो है पिछले 10-15 दिन से आप देख रहे हो रिलायंस को, आप ट्रेस कर रहे हो, ध्यान दे रहे हो रिलायंस की तरफ, तो रिलायंस काफी ज्यादा पैसा फिर एक बार जोड़ रहा है अपने आरआरवीएल सब्सिडरी के लिए, जो है रिलायंस रिटेल वेंचर लिमिटेड। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है इसमें कोई बाहर वाले लोग ज्यादा है नहीं, इसमें वही लोग हैं जिन्होंने रिलायंस के बिजनेस में पैसा डाला हुआ है और वही लोग पैसा वापस से एक बार डाल रहे हैं रिलायंस के रिटेल बिजनेस में। अभी एक्चुअली क्या गेम है उसके बारे में बात करेंगे, साथ ही साथ समझे में किसने कितना पैसा डाला हुआ है, अभी रिलायंस की कंडीशन क्या है और लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू भी मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि क्या लोग सोच रहे हैं इसके बारे में। साथ ही साथ में मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी बताऊंगा और इन्वेस्टर्स का पॉइंट ऑफ व्यू भी बताऊंगा। काफी सारी चीजों के बात करेंगे दोस्तों, वीडियो ज्यादा लंबा नहीं करूंगा बट कोशिश करूंगा कि सारी सारी चीजें जो है वो इसमें कवर हो जाए। साथ ही साथ आपके लिए भी एक रिक्वेस्ट है दोस्तों कि आप जो है वो पूरा वीडियो देखिएगा, बीच में छोड़ के मत चले जाइए, क्योंकि कैसे होता है ना, लिंक होते हैं तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें होती है, कभी बीच में बोल देता हूँ, कभी स्टार्ट में, तो कभी एंड तक चली जाती हैं। तो जो बॉक्स बॉक्स होते हैं वो चीजों से रिलेटेड ही होते हैं, तो एंड तक रहिएगा ताकि चीजों को ठीक से समझ पाओ और उसको लिंक कर पाओ। दो मिनट के वीडियो में आपका कुछ भला नहीं होने वाला है और आपको कुछ पता भी नहीं चलने वाला है, ठीक है। और एंड में हमेशा बोलता हूं दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, Subscribe कीजिएगा और टेलीग्राम चैनल से हमारे जरूर जुड़िएगा दोस्तों। फ्री चैनल है, काफी सारी चीजें सीखने को मिलेंगी और वैल्यू इन्वेस्टिंग के बारे में और भी कुछ बहुत पता चलेगा। तो दोस्तों बात कर रहे थे रिलायंस के बारे में। रिलायंस ने हाला हाल ही में देखो 7,350 करोड़ अंदर कर लिए हैं। अभी कहां से आए 7,350 करोड़, उसके बारे में पहले बात कर लेते हैं ताकि आपको समझ पाए पैसा आया कहां से और पैसा यूज किस लिए किया जा रहा है, ठीक है। तो देखो दोस्तों पहली बात तो यह है कि रिलायंस में जो हेड है मुकेश अंबानी जी, देखो उनका समझना जो है वो थोड़ा मुश्किल होते जा रहा है दिन ब दिन। उनका प्लान ऑफ एक्शन समझ में नहीं आ रहा है। एक तरफ उनका जो छोटा भाई है अनिल अंबानी, वो तो रास्ते लग चुका है, उसने यहां तक बोल दिया है कि भाई मैं अपने वाइफ के गहने बेच करके जो है वो लॉयर को फीस दे रहा हूं और अभी मेरे पास सिर्फ एक ही गाड़ी है और साथ ही साथ में काफी सारी प्रॉपर्टीज जो है उनकी ऑलरेडी येस बैंक ने जब्त कर ली है। तो अभी देखेंगे दूसरे भाई को, दूसरा भाई देखिए दिन ब दिन आगे ही बढ़ते जा रहा है, सक्सेसफुल बिजनेसमैन हो रहा है। और अभी उन्होंने जो अमेरिकन की दो कंपनी, एक अमेरिकन प्राइवेट इक्विटी फर्म है टीपीजी और एक सिंगापुर की सॉवरेन वेल्थ फंड वाली जीआईसी, इन दोनों कंपनियों ने मिलकर लगभग सात से साढ़े सात हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट रिलायंस के रिटेल सब्सिडरी में किया हुआ है दोस्तों आरआरवीएल में, जिसमें टीपीजी ने लगभग एक हजार आठ करोड़ की इन्वेस्टमेंट और जीआईसी ने लगभग साढ़े पाँच हज़ार करोड़ की इन्वेस्टमेंट की हुई है। तो दोस्तों बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट अगर आपको ये दिख रही है 4.4 बिलियन की, तो और चीजें मैं आपको बताऊँगा आप समझ पाओगे दोस्तों। देखिए जीआईसी और टीआईपी का जो रेशियो यहाँ पे निकल के आ रहा है दोस्तों, जीआईसी को मिला है 1.22% of equity stake in RRVL, जबकि टीपीजी को मिला है 0.41% स्टेक इन आरआरवीएल। और दोस्तों ये जो है ना आरआरवीएल को अगर आप ठीक से समझोगे तो बहुत बड़ा बिजनेस होने वाला है। देखिए स्टेक आप देखिए, इन्वेस्टमेंट आप देखिए साढ़े नौ हजार करोड़ जो कि बनता है 2.13% stake. Abu Dhabi based sovereign wealth fund Mubadala ने यह भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ था। साथ ही साथ में देखिए, साथ ही साथ में और एक इन्वेस्टमेंट है 1.4% स्टेक मुबादला ने लिया हुआ है 6624.5 में। 5 करोड़ की बात हो रही है दोस्तों, करोड़ की। देखिए अमाउंट कितना बड़ा होते जा रहा है। साथ ही साथ वेनसडे की भी एक न्यूज आया था कि केकेआर ने भी लगभग five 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 zero thousand crore यानी 5550 करोड़ दे करके जो रिलायंस में है लगभग डेढ़ परसेंट की हिस्सेदारी खरीदी हुई है। वही जनरल अटलांटिक ने साढ़े तीन हजार करोड़ डाल करके अपनी हिस्सेदारी कंफर्म की हुई है। अभी सारा पैसा जुड़ाओगे दोस्तों तो बहुत बड़ी अमाउंट हो जाती है, जो कि रिलायंस के लिए, रिलायंस के एक्सपांशन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अब बात करेंगे उसके बिजनेस कैपेसिटी की, तो देखिएगा दोस्तों ओवरऑल 12,000 स्टोर से इंडिया में रिलायंस के, और इसमें लगभग साढ़े छह सौ मिलियन फुटफॉल्स है, यानी लोग साढ़े छह सौ मिलियन लोग इन स्टोर्स में आते हैं। तो सोचिएगा कितना बड़ा बिजनेस अपॉर्चुनिटी यहाँ पे क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। और ये सारा पैसा, ये सारा डिमांड जो रिलायंस भी, एक तो पहले सबसे बड़ी चीज इन्होंने की रिलायंस को डेट फ्री कर लिया, पैसा ला ला के ला ला के अपनी जो है वो शेयर्स को बेच बेच के जो रिलायंस को डेट फ्री कर लिया, यानी अभी उनको रिलायंस की तरफ ध्यान देने की ज्यादा जरूरत है नहीं। तो पूरा ध्यान अभी एक नए बिजनेस सेगमेंट पे आ गया जो रिटेल बिजनेस सेगमेंट बहुत ही बड़ा बिजनेस सेगमेंट है दोस्तों। और आपको एक चीज बता दूं मैं, इंडिया का रिटेल बिजनेस दोस्तों लावारिस पड़ा हुआ था आज तक। इसमें अगर कोई दो छोटे बच्चे खेल रहे थे तो वो था एक स्नैपडील और दूसरा था फ्लिपकार्ट। इससे ज्यादा इसमें और कोई बड़ा बच्चा आ नहीं रहा था दोस्तों। अमेजॉन ने देखिए, अमेजॉन ने जब से एंट्री की हुई है इंडिया में बहुत ज्यादा बिजनेस अमेजॉन कर रहा है दोस्तों। साथ ही साथ में स्नैपडील को लगभग मार डाला, फ्लिपकार्ट मरते मरते बच रहा है दोस्तों। अभी फ्लिपकार्ट को देखिए, वॉलमार्ट ने बाय कर लिया, लेकिन वॉलमार्ट अभी भी नहीं चाहता है कि वो इंडिया में आके फ्लिपकार्ट को जो है वो पुश करे। अभी भी वॉलमार्ट थोड़ा दूरी बना के रखा हुआ है, क्योंकि उसे भी दिख रहा है कि इस टाइम पे इन्वेस्टमेंट करना कोई समझदारी वाली बात बिल्कुल भी नहीं होगी, क्योंकि यहाँ का जो जायंट है, यहाँ का जो बड़ा प्लेयर है, यहाँ का जो हाथी है इस जंगल का, वो जो है वो जाग चुका है और वो अभी भागने की तैयारी कर रहा है। और जब भगदड़ मच जाती है तो दोस्तों ऐसे जो है ना दब जाते हैं, मिलते नहीं है कहीं पे। तो रिलायंस जो है वो अभी आरआरवीएल के साथ में बहुत बड़ा प्लान आउट कर रहा है। कहाँ से होगा और किस तरह से होगा वो पूरी चीज आपको बताऊंगा। ध्यान में रखिएगा, एक छोटा सा डायग्राम मिला था मुझे ये गूगल पे, जिस भाई ने भी बनाया, बहुत समझदारी के साथ बनाया हुआ है। Reliance, Reliance is war, it is at war with every everybody, जैसे अमेज़न है दोस्तों। यही चार्ट आप अमेज़न के बारे में भी देख सकते हो, वही चार्ट आप रिलायंस के बारे में भी देख रहे हो। दुनिया की सिर्फ दो कंपनीज जो सबके साथ झगड़ा करना चाहती है, इंडिया में रिलायंस है, दुनिया में अमेज़न है। किस तरह से मैं आपको बताता हूं। बात ही टेलीकॉम इंडस्ट्री में जियो लॉन्च कर दिया, अपीयरल में ट्रेंड डाल दिया, सुपरमार्केट में फ्रेश और स्मार्ट डाल दिया, अमेज़न के अगेंस्ट एजियो खड़ा कर दिया, डिजिटल की बात आती है तो सावन को बाय कर लिया, इलेक्ट्रॉनिक्स में डिजिटल तो है ही, बास्केट में अगर ये अपना हाइपर लोकल में आप चले जाते हो तो जियो मार्ट बहुत ही बड़े लेवल पे अभी बन रहा है। गुजरात में अगर आप देख रहे हो, गुजरात के मॉल्स आप देखोगे तो जियो मार्ट बहुत ही बड़े बड़े वहां पे खड़े कर चुका है ये भाई। और ए आर we are की बात करेगा तो उसमें भी टेसरेक्ट करके एक चीज इन्होंने बाई कर ली है। एजू ये एडुटेक में भी इन्होंने है एम बीप करके कुछ है, और रिलायंस गैस भी काफी दिनों से मार्केट में चल रहा है। तो हर एक segment, petrochemical, telecom, apparel, supermarket, e commerce, digital, electronics, hyper local, A R V R, साथ में एजुटेक, सारे के सारे इंडस्ट्री में अपने बंदे खड़ा कर चुका है रिलायंस दोस्तों। और अब जो इन्वेस्टमेंट आ रहा है वो ये सारे सेगमेंट के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि ये बहुत बड़ा रिटेल सेगमेंट है। इसमें जितना भी पेट्रोल, जितना भी आप फंड डालोगे, जितना भी पैसा डालोगे, वो बहुत कम पड़ सकता है दोस्तों, क्योंकि इसके अगेंस्ट में इंडिया को टक्कर देने वाला, इस रिलायंस को इंडिया में टक्कर देने वाला अमेजॉन है। और रिलायंस के कंपैरिजन में अमेजॉन के पास बहुत ज्यादा फंड है और अमेजॉन बहुत ज्यादा फंड ला भी सकता है। तो ये बहुत बड़ा जायंट बनने की यहाँ पे रिलायंस की कोशिश है और ये सारी उछल कूद सिर्फ इसी के वजह से हो रही है। और अब दूसरी बात, जो मेरे भाई लोग सोचते हैं कि भाई रिलायंस का शेयर थम चुका है, दब चुका है, रुक चुका है, तो दोस्तों गलत फहमी में बिल्कुल भी मत रहना। देखिए दोस्तों, रिलायंस इसमें एक बहुत बड़ी चाल खेलने की तैयारी कर रहा है, क्योंकि सारे के सारे के साथ अगर आप वॉर कर रहे हो तो आपको फंड की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है। और रिलायंस चाहता है कि अमेजॉन जो है वो इंडिया से दूर रहे, वॉलमार्ट जो है इंडिया से दूर रहे, और इस चीज को करने के लिए रिलायंस को पैसा चाहिए और रिलायंस पैसे के पीछे पड़ा हुआ है। अब जो मेरे भाई सोचते हैं कि भाई ये रुक चुका है, दब चुका है, थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, तो ये थोड़ी देर की बात है दोस्तों, थोड़ी देर की बात है। कुछ दिन बाद रिलायंस आपको 5000 के लेवल तक भी देखने को मिल सकता है। तो मेरा यही सजेशन है दोस्तों, देखिए जहां पे अपॉर्चुनिटी मिले यहाँ पे आपको रिलायंस को बाय करना चाहिए। जहां पे अगर आपको डिप में बाय करने का मौका मिलता है बिल्कुल आप डिप में बाय कर लो। और देखिए रिलायंस वैसे भी आपको 15 से 20% का रिटर्न तो वैसे भी दे ही देता है। और ये रिलायंस जो है वो इन्वेस्टमेंट काइंड ऑफ शेयर है, ये आपको जल्दी ये बजाज फाइनेंस जैसा फटाक से नीचे आके फटाक से ऊपर जाएगा ऐसे वाला शेयर या बिल्कुल भी नहीं है। तो एक तो आपका इन्वेस्टमेंट टाइप शेयर है, इंडिया का सबसे बड़ा कंपनी है, तो वैसे भी आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए। और ऊपर से ये आपको आने वाले टाइम में बेहतरीन रिटर्न देने की कैपेसिटी रखता है, क्योंकि रिलायंस के पास सिर्फ कल तक कल तक सिर्फ पेट्रोकेमिकल्स एक ऑप्शन था दोस्तों, जहां से वो पैसा कमा सकता था। आज उसने एक दरवाजा और खोल दिया रिटेल का, और जैसे मैंने बताया उसके पास काफी सारे ऑप्शंस, अभी तक उसने अपना मीडिया ऑप्शन पे ध्यान नहीं दिया हुआ है, अभी तक उसने अपना क्लोथिंग ऑप्शन पे ठीक से ध्यान नहीं दिया हुआ है। आने वाले टाइम में ये बहुत बड़ा बम बन सकता है दोस्तों। बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आएंगी रिलायंस में, तो बने रहिएगा रिलायंस के साथ में और डिप पे बाय जरूर कीजिएगा दोस्तों। और।